Good morning kids, class tenth के लिए टॉपिक है Tree Study. स्केचिंग के अंदर Tree Study करवा रही हूँ, तो आप इसको डिटेल ड्राइंग ना समझें, जस्ट अ स्केच। ओके, तो स्टार्ट करते हैं एक नॉर्मल ट्री के साथ। थोड़ा इजी ड्राइंग लेंगे हम, जिससे कि आपको समझने में आसानी हो। And I am so sorry अगर आपको पुरानी ड्राइंग्स के प्रिंट दिख रहे हैं, because due to corona virus मैं पेजेस रीयूज़ करे जा रही हूँ, फ्रंट बैक हर तरफ ड्रॉ कर रही हूँ, तो उस पर ध्यान ना दें, आप अपनी ड्राइंग पे ध्यान दीजिए। नॉर्मली जैसे हमने ट्रंक बनाया ट्री का और उसकी ब्रांचेस अब मैं ड्रॉ कर रही हूँ, और ब्रांचेस करने के बाद लीफ का स्ट्रक्चर बिल्कुल रफली। और आप एक चीज़ ध्यान देना कि जब हम छोटी क्लासेस में ट्री बनाते थे ना, तो हम उसको एक बाउंड्री से बांध देते थे, बट इस टाइम आपको बाउंड्री नहीं करनी है, राइट। आपको बिल्कुल फ्री हैंड लाइटिंग को ध्यान में रखते हुए लीफ का एक स्ट्रक्चर बनाना है और बिल्कुल जिगजैग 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 जिस भी तरीके की आप लाइनें करना चाहते हो उसी पैटर्न में पूरे ट्री में लाइंस करोगे, स्पाइरल्स हो वॉट एवर जो भी आप करना चाहते हो। रीज़न एक ट्री में एक ही तरीके की लीव्स होती हैं। सो, ये थी हमारी ट्री की ड्राइंग। अब इसमें मैं थोड़ा सा डेप्थ और दे दूँगी सनलाइट को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि आ, आप सन बनाएंगे नहीं, बट आप अपने माइंड में एक सनलाइट रखेंगे कि भाई इधर साइड से लाइटिंग आ रही है तो हमें किन लीव्स में डेप्थ देनी है। ये चीज़ें आपको हेल्प करेंगी शेडिंग करते हुए, डिटेल ड्राइंग करते हुए या कलरिंग करते हुए। अब मैं थोड़ा सा बंचेस का इफेक्ट दूंगी। हल्की हल्की आप देख रहे होंगे कि मैं बीच में भी टहनियाँ बना रही हूँ और ट्रंक पे ये हल्का सा डेप्थ और ऑलमोस्ट कंप्लीट। नेक्स्ट ड्राइंग एक और थोड़ा सा अलग ड्राइंग का ट्री लेते हैं। पतला ट्रंक, कुछ ब्रांचेस, हमेशा ब्रांचेस ट्रंक से हम लोग पतली ही रखते हैं due to the due to the tree structure. और ये मैंने बंचेस के लिए एक रफ स्केच ड्रॉ कर लिया। इसमें मैं सिर्फ आपको दो ही ट्री बताऊंगी tenth class, because you have lots of work to do. तो बस इसको देखो और अपनी स्किल के हिसाब से आप डिटेल दो। अगर आप देख पा रहे होगे तो इसकी लीव्स मैंने थोड़ा सा पहले वाले ट्री से अलग रखी है। अगेन मैं एक चीज़ कह रही हूँ, आप लोग टू बी से ड्राइंग स्टार्ट करें, फिर फोर बी, फिर six B medium and dark के लिए यूज़ करें, that will be good for you. और अगर कोई बच्चा स्केचिंग में बहुत अच्छा है, डायरेक्ट सिक्स बी यूज़ करिए। फ्लो के हिसाब से आप लाइट एंड डार्क चलाइए। और बाकी अब मेरा हैंड मूवमेंट्स देखो कि मैम किस तरीके से बना रही हैं, तो चलो हम भी ट्राई करते हैं बना पाएंगे या नहीं। जब आप चार पांच तरीके के अलग अलग तरीके की ट्री की स्टडी कर लेंगे तो फिर आप लोग लैंडस्केप में एंटर करिए या फिर डिटेल ड्राइंग में एंटर करिए। इसमें मैंने राइट साइड पे सनलाइट को अज्यूम किया है, तो मैं राइट साइड की लीफ थोड़ी सी लाइट बनाऊंगी और लेफ़्ट साइड में मैं डेप्थ दे रही हूँ। जैसे नीचे की लीव्स आप देख पा रहे होंगे मैंने थोड़ी ज़्यादा डार्क करी है। ट्रंक में, स्टेम में भी मैंने यही चीज़ करा है कि लेफ़्ट साइड में डार्क, राइट साइड में light, and it's done. Thank you so much, happy learning.